एक Entrepreneur को क्या रिलेशनशिप में आना चाहिए? क्या उसको गर्लफ्रेंड या फिर अगर लड़की है तो उसको बॉयफ्रेंड बनाना चाहिए? क्या उसको शादी करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए? ये हमसे किसी ने क्वेश्चन पूछा है। मेरे हिसाब से कर सकते हो अगर आपका पार्टनर आपको समझता है तो। ठीक है, मैं बहुत खुश हूं मैं अपने पार्टनर से, वो मुझे टाइम देती है, उसको पता है कि मैं काम कर रहा हूं तो काम कर रहा हूं, मुझे फोर्स नहीं करती कि अभी आओ अभी आओ, ये नहीं करना वो नहीं करना। वो समझ रही है कि मैं अपने काम में बिजी हूं, मुझे टाइम देती है। वो मुझे मोटिवेट भी करती है कई बार कि ये चीज़ करो ये चीज़ करो। कहीं मैं कुछ स्टेप्स ले रहा होता हूँ उसमें कहते हैं थोड़ा आराम से थोड़ा सोच समझ के ले लो। तो मेरे हिसाब से पार्टनर ऐसा चुनो जो कि आपके बिजनेस के अंदर आपको हेल्प कर पाए, तो कोई गलत नहीं है। अगर आप ऐसा पार्टनर पकड़ रहे हो जो कि आपको कह रहा है मुझे शॉपिंग पे ले जाओ, मुझे यहाँ ले जाओ, उसको पता है आज आपका वर्किंग आवर है, आप अपने ऑफिस के अंदर बैठे हो, ये है, वो आपको सीधा फोन करे अभी आओ, अभी के अभी आओ, बहुत अर्जेंट है। घर पे पहुंचते हो तो आपको कहते हैं चलो शॉपिंग पे चलते हैं। ऐसे अगर रख रहे हो तो ऐसे लोगों से दूर रहो। पर अगर कोई ऐसा रहता है जो कि आपके बिजनेस में पार्टिसिपेट कर सके तो उससे अच्छा कोई नहीं है। लॉजिकली मैं अपनी एडवाइस देता हूँ जो मैंने सोचा था कि मेरी जो वाइफ है वो मेरे बिजनेस के अंदर काम करती थी, तो उसको पता है कि मेरा काम करने का तरीका क्या है और उसको सब कुछ मैंने पहले ही बता दिया। शादी से पहले ही, पहले हमारा चल रहा था, उसके बाद में मैंने उसको अपनी कंपनी में बुलाया ताकि उसको समझ में आया कि मैं किस तरीके से काम करता हूँ और मैं काम में एक बार घुस जाता हूँ ना घुस जाता हूँ, तो उसको समझ में आया मैं किस टाइप का असली में बंदा हूँ, मुझे बेटर समझ पाई। उसके बाद जब हमारी शादी हुई तो मुझे वो पहले से समझती है कि मेरे साथ काम एक प्रायोरिटी रहता है, वो उसकी सौतन है, मेरा काम उसकी सौतन है।